नमस्कार फ्रेंड्स, मेरा नाम बबलू वर्मा, Paper Hacker में आपका स्वागत है। तो फ्रेंड्स, हम यहाँ पर स्टार्ट करने वाले हैं अपना BA 4th Semester, ये हमारा चल रहा था जिसमें हम पढ़ रहे थे शारीरिक शिक्षा और आपका योग, योगा, ठीक है, मतलब Physical education वगैरह है और योगा आपको यहाँ पर देखने को मिल जाता है, ठीक है। BA 4th Semester बहुत ही आराम से क्वेश्चनों को देखना है और फ्रेंड्स इसको फास्टली रिवाइज करना है। आपके लिए वीडियो डाल रखी है, प्लेलिस्ट में जाइएगा और वहां पर आपको सारा के सारा मिल जाएगा। जिसको, जिसको फास्टली रिवाइज करना है वो सारा के सारा वीडियो मटेरियल आपको प्रोवाइड कर रखा है पहले ही, ठीक है, तो आप उसको रिवाइज कर सकते हैं। और जो बेसिक पढ़ना चाहते हैं, बहुत आराम से धीरे धीरे हर क्वेश्चन को सोच समझ के पढ़ना चाहते हैं तो वो इस क्वेश्चन को अब इन क्वेश्चनों को पढ़ सकते हैं, ठीक है। और फास्टली रिवाइज करने के लिए आपको पहले ही हमने पूरा पढ़ा रखा है, ठीक है। आप प्लेलिस्ट में जाइएगा, चेक कीजिएगा, हर चीज़ आपको मिल जाएगी, ठीक है। अब करते हैं स्टार्ट अपने सेशन के लिए। जिस किसी को पीडीएफ वगैरह चाहिए या फिर ऐप लिंक चाहिए तो हमारी साइट पर जाएंगे, Paper Hacker dot in, वहां पर आपको सब कुछ मिल जाएगा, ठीक है। फास्टली रिवाइज के लिए भी आप प्लेलिस्ट पे जा सकते हो, वहां पर आपको सब कुछ है दिया हुआ, आप रिवाइज कर सकते हो, ठीक है। अब करते हैं स्टार्ट अपने सेशन के लिए। पहला क्वेश्चन हमारा बयासी से स्टार्ट होगा, ठीक है। यूनिट नंबर थर्ड हमारी चल रही थी, ठीक है। स्टार्ट करते हैं। देखा, योगियों द्वारा सिद्धांत प्रमुख रूप से अपनाया जाता है। जो योगियों के द्वारा जो अपनाया जाता है वह कौन सा होता है, ये आपको यहाँ पर बताना है। बिल्कुल जी है, योगी किस मुद्रा में बैठते हैं? आपको के योगी जो होते हैं वो ध्यान मुद्रा को ज़्यादा पसंद करते हैं, आपको पता ही है। जहाँ बैठे होंगे एक शांत चित्त बैठे होंगे और कैसे होंगे, ध्यान में लीन होंगे। तो आपको कि यहाँ पर कौन सा हो जाएगा, प्रमुख रूप से कौन सा हो जाएगा, तो आपको कि ध्यान से हो जाएगा। कौन सा? ध्यान के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। योगियों द्वारा सिद्धांत प्रमुख रूप से अपनाया जाता है तो वो है ध्यान के लिए। अगले बात करते हैं, आसनों से लाभ होता है। आसनों से किसको लाभ होता है? आप अगर आप आसन कर रहे हो तो आपके शरीर को लाभ होगा, बिल्कुल लाभ होगा। आपका मन भी शांत चित्त रहेगा, बिल्कुल रहेगा। आध्यात्मिक ज्ञान भी होगा आपको, साथ में परमात्मा में लीन होगे तो बिल्कुल सही बात हो जाएगी। तो आंसर हो जाएगा उपयुक्त सभी, ठीक है। अगले बात करते हैं, योगस्य चित्त वृत्त निरोध किसने कहा है? बहुत ही इंपोर्टेंट है ये वाला, है ना। ये जो कथन है बहुत इंपोर्टेंट है कि योगस्य चित्त वृत्त निरोग, मतलब निरोध मतलब आपको कोई रोग ना होगा, आप निरोग हो जाओगे, ठीक है। ये बात आपको पता है, जो बाबा रामदेव के साथ में रहते हैं वो भी कहते हैं। तो यहाँ पर आंसर क्या हो जाएगा, ये बात है महर्षि पतंजलि की। और ये आप पतंजलि के तौर से ये बहुत बार आपने ये ध्येयवाक्य सुना भी होगा, तो आपको के महर्षि पतंजलि यहाँ पर बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। अगले बात करते हैं, ये इनका ध्येय वाक्य है, कह सकते हैं इनका कहना है। अगले बात करते हैं, शरीर के सभी अंगों के व्यायाम को, व्यायाम की दृष्टि से कौन सा आसन सर्वश्रेष्ठ है? वो कह रहा है सभी अंगों का व्यायाम होना चाहिए। कैसा होना चाहिए? सभी अंग, कोई भी अंग ना छूटे, तो उसको हम क्या कह देंगे? उसको कह देंगे सर्वांगासम। कौन सा कह देंगे? सर्वागामास, सर्गामवासम, है ना। सरगाम ये अंग की बिंदी है, वो अम की आवाज देती है, तो सरगाम गासम, ठीक है। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा आपको के सर्वांगासम, यहाँ पर बिल्कुल सही आंसर आपका हो जाएगा, ठीक है। सभी की बात कर रहा है तो सर्व की बात कर देंगे, बस इजीली है। अगले बात करते हैं, प्राणायाम एक क्रिया है। प्राणायाम कैसी क्रिया है? हमने पढ़ा था प्राणायाम को हम सांस के अंदर बाहर लेते हैं, सांस के अंदर बाहर छोड़ते हैं, है ना। प्राणायाम के अंदर वायु से संबंधित जितनी क्रियाएं हैं वो प्राणायाम है। तो आपको जब वायु से हम करेंगे तो श्वसन तो होगी होगी, श्वसन क्रिया भी होगी, श्वसन की होगी, बिल्कुल होगी। क्या हम प्राणायाम करेंगे तो मस्तिष्क हमारा स्वस्थ रहेगा? आपको कि बिल्कुल सही रहेगा, और जीवनी शक्ति भी जो हमारी क्या हो जाएगी, वो शक्तिशाली हो जाएगी, है ना। तो यहाँ पर आंसर क्या हो जाएगा? उपयुक्त सभी, बिल्कुल सभी आंसर हो जाएगा। जब उपयुक्त तो सभी दे रखा हो ऑप्शन में तो थोड़ा सा सोच विचार करना है, क्वेश्चन बिल्कुल सही जाने वाला है। प्राणायाम हम पहले ही पढ़ चुके हैं। प्राणायाम मतलब प्राण, प्राण किसे कहते हैं? वायु को प्राण कहा जाता है, है ना। तो यहाँ पर आपको थोड़ा सा फोकस करना है, बिल्कुल याद रहेगा। अगली बात करते हैं, धारण उपयोगी है। धारण एक अच्छा व्यायाम है, बताएंगे आंसर क्या रहेगा। धारण एक उपयोगी है, धारण एक अच्छा व्यायाम है, किसके लिए है? और धारण हमने देखा है, धारण जो है वो कौन सा अंग है? तो आपको के अष्टांग जो अंग हैं, अष्टांग योग के जो अंग हैं, उनमें से जो धारण है वो छठा अंग है। कौन सा अंग है? आपको के छठा अंग है, ये हमने पढ़ा था। और ये जो धारण है, धारण करना, एकाग्रता हासिल करने ना, तो यहां पर एकाग्रता के लिए हो जाएगा, है ना। धारण करना, धारण, धारण एक अच्छा व्यायाम है, ये क्या है आपको के एकाग्रता के लिए, है ना। एकाग्रता के लिए जो धारण है वो एक अच्छा व्यायाम है, और ये छठा अंग है, ये हमने पहले पढ़ चुके हैं। अगले बात करते हैं, निम्न में से कौन सा चतुर्योग में सम्मिलित है? चतुर्योग में बताओ कौन सम्मिलित है। चतुर्योग की बात कर रहा है, अब कोई अंग नहीं आया है यहां पर, योग की बात की तो बात करेंगे राजयोग, भक्ति योग, कर्म योग। तो आंसर क्या हो जाएगा फिर? आंसर हो जाएगा सभी। जब सभी है तो थोड़ा सा फोकस करना है। अगली बात करते हैं फिर नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। देखा है सुखासन को कहते हैं, सुखासन को क्या कहते हैं? सुखासन को क्या कहते हैं? आप सुख हो, आप सुखी हो, इसका मतलब आपके जो शरीर है वो एक साधारण स्थिति में आ चुका है, सिंपल स्थिति में आ चुका है, तभी तो आप सुख होगे। अगर बाई चांस आप बहुत खुश हो, ज़्यादा खुश हो, तो वहां पर ज़्यादा खुश होगा। सिर्फ सुखासन की बात कर रहा है तो यहाँ पर साधारण स्थिति होनी चाहिए। कैसी? साधारण स्थिति, जैसे हम कैसे, जैसे हम ब्रह्मांड में आए थे उसी प्रकार से सुख होने चाहिए, है ना, चित्त होना चाहिए मन। तो आपको के सुखासन को कहते हैं क्या? साधारण स्थिति कहते हैं। मन से लीन होकर पढ़ोगे इसके लिए तो हंड्रेड परसेंट याद हो जाएगा, हर चीज़ याद रहने वाला है। मन से लीन हो जाओ इसी में कि हम योगी ही कर रहे हैं इस समय, है ना, हम योगी ही बन चुके हैं। तो अगली बात करते हैं, योगासन का प्रारंभ किस आसन से किया जाता है? बताओ। जब आप गए और तुरंत सूर्य नमस्कार किया और फिर योग के लिए टट गए, कहते हैं ना ओम, तभी तो स्टार्ट करते हैं, तो आपको क्या हो जाएगा, सूर्य नमस्कार से ही हम क्या करते हैं, स्टार्ट करते हैं। सूर्य नमस्कार से हम क्या करते हैं, किसी भी योग को हम क्या करते हैं, प्रारंभ करते हैं, स्टार्ट करते हैं। बिल्कुल आराम से बन गया। अगले बात करते हैं, शरीर के सभी अंगों का संपूर्ण व्यायाम किसे माना जाता है? अगर वो कह रहा है कि शरीर के सभी अंगों, एक एक अंग हमारा हिल जाए, तो उस समय अभी पढ़ के आए थे वो कौन सा था? क्या शीर्षासन था, वज्रासन था, पद्मासन था, सूर्यासन था? तो आपको कहे सूर्य नमस्कार है, इसके अंतर्गत कितने आते हैं? तो बारह आते हैं। कितने? बारह। बारह आसन आते हैं। तो बारह आसनों में हमारा पूरा शरीर त्रिदमिग्ध हो जाता है, है ना। तो आपको के शरीर के सभी अंगों का संपूर्ण व्यायाम किसे माना जाता है? हमने याद भी किया था कि सूर्य निकल आए बाहर आजा, सूर्य निकल आए बाहर आजा, अब तो ना सो। तो उस प्रकार से हमने ट्रिक भी बनाई थी कि सूर्य नमस्-, सूर्य नमस्कार के बारह अंग होते हैं, बारह तरीके से किया जाता है। तो आपको ये शरीर के सभी अंगों को, अगर यहाँ पर सर्वासन नहीं दे रखा है तो हम सूर्य नमस्कार की ओर जाएंगे बहुत अच्छी प्रकार से, ठीक है। तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सा। अगले बात करते हैं, अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस कब मनाया जाता है? सबको पता है दो हज़ार पंद्रह से स्टार्ट हुआ था, दो हज़ार चौदह में इसकी मान्यता की गई थी यूनाइटेड नेशन की तर, तरफ तरफ योगी जी ने की थी दो हज़ार चौदह में, मगर इसको जो लागू किया गया था वो इक्कीस जून दो हज़ार पंद्रह से लागू किया गया था। तो डेट आप पूरी याद रखें। तो अंतर्राष्ट्रीय योगा दिवस कब मनाया जाता है? तो इक्कीस जून को मनाया जाता है, जो कि नॉर्थ का सबसे बड़ा, किसका? नॉर्थ का सबसे बड़ा दिन माना जाता है, है ना। ये भी बात आपको ध्यान रखना है। अगली बात कर लेते हैं, यहाँ देखेंगे आसन करने से क्या लाभ होता है। आप जब आसन करते हो इससे क्या लाभ होता है। अब देखो ये उपयोग सभी आया तो थोड़ा सा फोकस करना है। कह रहा नाड़ियों और आंतों की सफाई हो जाती है, मस्तिष्क और शरीर को शक्ति प्राप्त होती है, शरीर स्वस्थ और सुडौल रहता है। हाँ जी, ये तो बात सही है। बात करते हैं मस्तिष्क और शरीर शक्ति आती है, बिल्कुल सही है भाई, शरीर शक्ति आएगी जब स्वस्थ रहेंगे। और नाड़ियों और आंतों की सफाई हो जाती है, हाँ ये बात सही है। भी बाबा रामदेव कहते हैं ना कि आपकी नाड़ी अगर साफ नहीं होती तो व्यायाम करो, कोई भी काम नहीं होता तो व्यायाम करो बस, है ना। हर चीज़ का व्यायाम है, हर चीज़ को ठीक करने का व्यायाम है। तो आपको कि आसन करने से क्या लाभ होता है, तो आपको उपयुक्त सभी सभी लाभ होते हैं जो यहाँ पर दे रखे हैं।
अगले बात करते हैं, अब यहाँ से देखो क्वेश्चन तीन चार बार हमने रिपीट का हुआ क्वेश्चन है कि वज्रासन है। वज्रासन क्या है? हमने वज्रासन को कहा था बाजरा, जो हम खाना खाने के बाद जो आसन कर सकते हैं उसको वज्रासन कहते हैं। और हमने याद किया था बाजरा से कि बाजरा खाने के बाद, है ना, तो बाजरा खाने के बाद कौन सा आसन करोगे, आपको के वज्रासन करेंगे। तो ये पाचन विकारों से संबंधित है। कौन से? पाचन, जो पाचन विकार होते हैं तो आप वज्रासन करेंगे तो पाचन क्रिया आपकी स्वस्थ रहेगी। तो वज्रासन कौन सा होता है एक बार चेक करो, है ना, उसके बाद वज्रासन पर डिपेंड हो जाओ कि वज्रासन में करना ही करना है सुबह के लिए। अगली बात करते हैं, नेति एक प्रकार का है। नेति हमने देखा था, नेति क्या होती है? जो सफाई करना होता है अंदरूनी। और नेति किस, नेति एक प्रकार है, किसका प्रकार है ये पूछ रखा है। तो आपको क्या यौगिक अष्टकर्म का, कौन सा, सॉरी यौगिक षटकर्म का है ना, जो षटकर्म था छठा वाला, छह वाला, वो छठ कर्मों में से एक आता है। और नीति के छह, नीति के कितने होते हैं? छह प्रकार होते हैं, उसी संबंधित क्वेश्चन है और हमने याद भी किया था ये, है ना। तो आपको नेति के कितने प्रकार होते हैं? छह होते हैं, उन्हीं में इसने षटकर्म लगा दिया, इसको ही षटकर्म कहा जाता है बस। तो नेति एक प्रकार का क्या है? यौगिक षटकर्म है। और ये हमने याद भी किया था, पीछे वाली वीडियो चेक करो एक बार, है ना, जिसे नहीं की है। अगले बात करते हैं, कपालभाति से रोग दूर होते हैं। कपालभाति बाबा रामदेव करते हैं ना, अंदर बाहर पेट करते हैं, वो वही कपालभाति है। तो बताओ कपालभाति से रोग दूर होते हैं, किसके रोग दूर होते हैं? ये बड़ा अंदरूनी क्वेश्चन पूछ लिया गया है, है ना। तो बाबा रामदेव ने ऐसी कोई बात तो नहीं बताई है। तो आपको आपको कपालभाति जब हम करते हैं उससे जो हमारा जो मन है वो बिल्कुल शांत रहता है, है ना। बाबा रामदेव ने अब देखा होगा बिल्कुल आंखें बंद करके मन मुग्ध हो जाते हैं, तो आपको कि मस्तिष्क शांत हो जाता है। उनका क्या होता है, मस्तिष्क बिल्कुल शांत हो जाता है और बिल्कुल प्रेम की बातें करने लगते हैं फिर, है ना। ये आपने देखा होगा। आपको के कपालभाति से दूर रोग दूर होते हैं, तो आपको के मस्तिष्क के रोग जो होते हैं वो दूर होते हैं, ठीक है। अगले बढ़ते हैं, यहाँ बात करते हैं योगासन किस प्रकार का, किस प्रकार किस समय करना चाहिए। जो योगासन होता है वो किस समय करना चाहिए, किस स्थिति में करना चाहिए, वो समय कौन सा होता है। योगासन करने के लिए सर्वोत्तम समय कौन सा है, तो वह है सूर्य निकलने के पहले। सूर्य ना निकले उससे पहले आप क्या करो, व्यायाम कर लो और वहां से हट जाओ, है ना, अपना काम करके। तो सूर्य निकलने से पहले व्यायाम कहते हैं, योगासन किए जाते हैं, तो सबसे ज़्यादा लाभ देखने को मिल जाता है। अगली बात करते हैं, रक्तचाप में कौन सा आसन सर्वाधिक लाभकारी होता है। रक्त की स्पीड बनाने के लिए बताओ रक्तचाप में कौन सा आसन सर्वाधिक लाभकारी देखने को आपको मिलता है, बताएंगे। जब रक्त की बात कर, रक्त, रक्त सर्कुलेट कब होगा, तो आपका जो ऑक्सीजन पहुंचेगी, है ना, और ऑक्सीजन कैसे पहुंचेगी आपको के श्वास के द्वारा, किसके, श्वासन के द्वारा। तो जब हम, जब ऑक्सीजन पहुंचेगी तो रक्त का सर्कुलेट तेज होगा, है ना, और हमारी जो बॉडी है वो अच्छी हो जाएगी, है ना, बॉडी में बॉडी में एलर्जी आएगी, क्योंकि जब तक रक्त नहीं, ऑक्सीजन नहीं मिलेगी तब तक हमें ताकत भी तो नहीं मिलेगी। तो आपको उस प्रकार से हिंट मिलाएंगे, और हिंट क्या एक प्रकार से होता ही है। तो रक्तचाप में कौन सा आसन सर्वाधिक लाभकारी है, वो है श्वासासन। कौन सा है? श्वासासन। अगली बात करते हैं, मस्तिष्क को बल प्रदान करने वाला सर्वश्रेष्ठ आसन कौन सा है? सबसे ज़्यादा बल कौन प्रदान कराता है वो आपको बताना है। बल कब मिलेगा, ताकत कब मिलेगी? जब ऑक्सीजन अंदर जाएगी। तो आपको के सबसे ज़्यादा बल हमें प्राणायाम पर आते हैं। कौन? प्राणायाम। प्राणायाम कराते हैं। जब वायु अंदर जाएगी, ऑक्सीजन की मात्रा भरपूर होगी, तो आपको के वो क्या हो जाएगा, वो प्राणायाम मस्तिष्क के बल प्रदान कराते हैं। और बाबा रामदेव भी कपाल भारती इसीलिए करते हैं, है ना। तो ये आंसर क्या हो जाएगा, प्राणायाम हो जाएगा। ठीक है, अगली बात करते हैं, योगासन हेतु कौन सा स्थान उपयुक्त होता है? क्या रेतीला चाहिए या पैर करो एक अंदर घुस जाए एक बाहर रह जाए? नहीं, हमें चाहिए समतल भूमि। योगासन के लिए एक समतल भूमि होनी चाहिए। ठीक है, तो बात करते हैं योग का स्रोत क्या होता है, योग कहाँ से आए हैं? क्या वेदों से आए हैं? ऋग्वेद, यजुर्वेद, सामवेद, अथर्ववेद से आए हैं क्या? क्या उपनिषद से आए हैं? 108 उपनिषद हैं क्या, वहां से आए हैं ये? तो आपको क्या हमने ऋग्वेद में कुछ ऐसा नहीं पढ़ा, यजुर्वेद में हमने कर्म कांड देखे, बलियां देखी और यज्ञ देखे, है ना। सामवेद में हमने बात करते हैं, यह बात करते हैं ज्ञान के बारे में जानकारी हासिल की। अथर्ववेद में हमने अपनी पृथ्वी से रिलेटेड जो लोक है, है ना, उससे रिलेटेड बातें हमने की, जैसे टोना टटका, है ना, जादू टोना, ये सारे यहाँ पर आते हैं। मगर हमने ऋग्वेद वेदों में ऐसी कोई बात हमने नहीं देखी। क्या रामायण में देखी? रामायण में वैसी नहीं थी। क्या महाभारत में थी? महाभारत में लड़ाई हो रही थी। तो आपको एक ही बच जाता है फिर उपनिषद। 108 उपनिषद जो हैं वो आपके योग का स्तोत्र दिखा, योग का स्तोत्र क्या करते हैं, दिलाते हैं, है ना। तो ये आपको बिल्कुल आराम से हिंट से मिलाते हुए चलेंगे, हर चीज़ की जानकारी हासिल करते हुए चलेंगे, जो कि एग्जाम में कहीं से आए तो हम बचे नहीं। हाँ, अगली बात करते हैं ग्रंथ कितने प्रकार के होते हैं। ग्रंथ पांच प्रकार के होते हैं। कितने होते हैं? ग्रंथ पांच प्रकार के होते हैं। ये बात आपको यहाँ पर ध्यान रखना है, ये वेरी इंपॉर्टेंट है। ग्रंथ कितने प्रकार के होते हैं? ग्रंथ पांच प्रकार के, ये आपको याद करना पड़ेगा। ठीक है, अगले बात करते हैं, यहां रखा है आसन की बुरी मुद्रा का क्या कारण, क्या कारण होता है। जब आप आसन की मुद्रा में हो, है ना, और आप जब बात करते हैं बुरी मुद्रा में बैठे हो, तो क्या देखने को मिल सकता है, क्या कारण हो सकते हैं? आपको कोई बीमारी हो सकती है, बिल्कुल होगी भाई, गलत मुद्रा में कर रहे हो। तो बात करेंगे आदत भी हो सकती है उस चीज़ की फिर, है ना, गलत मुद्रा में ही करने की और गलत करके चलने की।
बात करते हैं अपर्याप्त भोजन खाओगे, है ना, तो आंसर क्या हो जाएगा? उपयुक्त सभी यहाँ पर कारण देखने को मिलेंगे। जब आप बुरी आदतों की बुरी मुद्रा के रूप में क्या करोगे, आप आसन करोगे तब, ठीक है। अगली बात कर लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। यहाँ देखा है योग विज्ञान का मूलभूत ग्रंथ निम्नलिखित में से किसकी रचना है? देखो योग विज्ञान ये दूसरी तीसरी बार आया है। योग विज्ञान का जो मूलभूत ग्रंथ है वो किसकी रचना है? तो आपको ये पतंजलि की रचना है। किसकी है? पतंजलि की रचना है। अगली बात कर लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। यहां देखा है योग ना केवल स्वास्थ्य और भौतिक लाभ लाता है बल्कि डैश को ऊर्ध्वगामी बनाकर अंतःप्रज्ञा भी को भी बढ़ाता है। जो अंतःप्रज्ञा होती है, अंदरूनी जो चाह होती है, उसको भी बढ़ाता है। तो बताएंगे आंसर क्या हो जाएगा। योग ना केवल स्वास्थ्य और भौतिक लाभ लाता है बल्कि क्या लाता है बताओ? बल्कि योग ना केवल स्वास्थ्य भौतिक लाभ लाता है बल्कि आत्मा को ऊर्ध्वगामी बनाकर, आत्मा ही तो है अंदर, प्राण ही तो है अंदर, वायु ही तो है अंदर, तो आपको के बल्कि आत्मा को ऊर्ध्वगामी बनाकर अंतर्प्रज्ञा भी बढ़ा देता है। तो यहाँ पर क्या आएगा आपको? यहाँ पर आत्मा आएगी। बिल्कुल आराम से पढ़ो, हर चीज को सोचते समझते हुए, है ना, तो हंड्रेड परसेंट क्वेश्चन गलत नहीं होने वाला है। अगले बात करते हैं निम्नलिखित में से कौन सा योग के अनुप्रयोग के संदर्भ में सत्य है? अनुप्रयोग में सत्य है ये बताना है। योग कर रहे हो और अनुप्रयोग, एक होता है प्रयोग, योग के प्रयोग में सत्य होना चाहिए। अब ये अपोजिट कह दिया कि योग के अनुप्रयोग के संदर्भ में बताओ सत्य कौन सा है, बताएंगे। पहले रखा है जीवन समस्याओं का समाधान है, रहस्यों को रहस्यों को समझना है क्या योग, या बात करते हैं दिव्य ज्ञान को प्राप्त करना है योग, या जीवन में सुधार लाना है योग। वो कह रहा है अनुप्रयोग के संदर्भ में बताना है, तो वो रहेगा जीवन समस्याओं का समाधान। जीवन समस्याओं का समाधान करता है क्या योग? पहले ये बताओ, क्या जीवन में जो समस्याएं आने वाली हैं उनको वो रोक सकता है क्या? आपको कि बिल्कुल नहीं, ये बिल्कुल अलग है, है ना। रहस्यों का समाधान, क्या जो योग है वो रहस्यों का समाधान कर सकता है? हाँ कर सकता है। माइंड, आपकी माइंड की जो कैपेसिटी है बढ़ा सकता है। तो आपको यहाँ पर क्या हो जाएगा, जीवन समस्याओं का समाधान नहीं कर सकता, जो जीवन में समस्याएं आने वाली हैं उनका समाधान वो नहीं कर सकता, ठीक है। तो ये हमारा अलग हो जाएगा। अगली बात करते हैं अनुप्रयुक्त दर्शन किस प्रकार परिलक्षित होता है।
जो अनुप्रयुक्त दर्शन, अब देखो अनुप्रयुक्त क्या होता है, अनुप्रयुक्त दर्शन होता क्या है? अनुप्रयुक्त दर्शन होता है हमारे व्यवहार से संबंधित, मानव के व्यवहार से संबंधित, मानव की जो उपयोग है, चिकित्सा हो गया, व्यवसाय हो गया, है ना, ये सारे के सारे जो हैं वो अनुप्रयुक्त दर्शन, मतलब एक योग दर्शन का एक भाग होता है जिसका नाम होता है अनुप्रयुक्त दर्शन, जो मानव के व्यवहार से संबंधित होता है। जैसे चिकित्सा हो गया, विज्ञान का क्षेत्र हो गया, रक्षा का क्षेत्र हो गया, वो इसके अंतर्गत आने को देखने को मिल जाते हैं। ठीक है, ये तो हो गया अनुप्रस्थ दर्शन के एक प्रकार से अर्थ। हमने समझा कि मानव के व्यवहार में जो चीज आएगी वो अनुप्रयुक्त दर्शन कहलाएगी। अब देखेंगे तो बात करते हैं अनुप्रयुक्त दर्शन किस प्रकार परिलक्षित होता है। तो आपको मानव के उपयोग के लिए, है ना, मानव के उपयोग से अभी हमने पढ़ा था कि मानव के जो व्यवहार में आएंगी, चिकित्सा हो गए और बात करते हैं तुम्हारी जो भी उनकी उपयोगिताएं हो गई है ना, वो यहाँ पर देखने को मिल जाती है जो मानव के व्यवसाय में संबंधित हो। तो आंसर आपको के मानव के उपयोग से संबंधित जो भी होंगे वो अनुप्रयुक्त दर्शन के अंतर्गत परिलक्षित होंगे। ठीक है, अगली बात करते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा अनुप्रयुक्त दर्शन का भाग है? बताओ वह कौन सा भाग है। तो मैंने कहा जो उसके व्यवहार से संबंधित है, तो तत्व मीमांसा भी होगी भाई, तर्कशास्त्र तो है ही है, ऑटोलॉजी भी है, बात करते हैं तत्व मीमांसा भी है, तो आंसर क्या हो जाएगा? उपयुक्त सभी। व्यवहार देखो, बस व्यवहार देखो, मनुष्य का व्यवहार कहाँ मिल रहा है। अगली बात करते हैं अनुप्रयुक्त दर्शन का उपयोग निम्नलिखित में से कौन सा है? बताओ कौन सा है उसका उपयोग, बताएंगे इनमें से कौन सा रहेगा। तो देखो व्यावहारिक मामलों का अध्ययन, सैद्धांतिक व्यवस्थाओं का अध्ययन, रचनात्मक। मैंने कहा मनुष्य के व्यवहार से रिलेटेड करो तो वो कौन सा है आपको के व्यावहारिक मामलों का अध्ययन। बस एक ही हिंट है, बस एक ही हिंट याद रखना है, सब कुछ याद है, है ना। अनुप्रयुक्त अनुप्रयुक्त दर्शन क्या कहलाएगा? मानव के व्यवहार से संबंधित जो भी आ जाएगा। अगली बात करते हैं पतंजलि योग दर्शन और वैदिक योग दर्शन के सार डैश के रूप, डैश रूप से उपयोगी हैं। किस रूप से उपयोगी हैं? मानव योग दर्शन और वैदिक योग दर्शन के जो सार हैं, है ना, वो किससे आपको सामाजिक वैज्ञानिक तो नहीं होंगे। पतंजलि कोई वैज्ञानिक के अंतर्गत तो आती नहीं है, वो व्यवहार के अंतर्गत आती है। किसके व्यवहार के अंतर्गत आती है, है ना, वो क्या आती है? व्यवहार। पतंजलि जब दोगा, पतंजलि योग दर्शन की बात कर रहा है तो वहां पर कोई वैज्ञानिक रिलेटेड देखने नहीं मिलेगा आपको, ठीक है, ना ही सामाजिक मिलेगा, वहां पर व्यावहारिक मिलेगा। क्या मिलेगा? व्यावहारिक मिलेगा। तो हल्की सी हिंट देखो, है ना, हल्की सी हिंट मिलाओ जो कि एग्जाम में आप याद कर पाओ। अगले बात करते हैं भारतीय दर्शन के मुख्य उद्देश्य निम्नलिखित में से है। भारतीय दर्शन का मुख्य उद्देश्य क्या होता है?
जो भारतीय दर्शन है उसका जो मुख्य उद्देश्य है, मेन पॉइंट्स है, वो क्या है? दुखों की निवृत्ति है। दुखों की मुख्य उद्देश्य की बात कर रहा है, सबकी बात नहीं कर रहा है, सिर्फ मुख्य उद्देश्य पूछ रखा है उसने। सबकी पूछता तो हम लगा देते सब, मगर वो सिर्फ मुख्य उद्देश्य की बात की तो दुखों का निवारण है। क्या है? दुखों की निवृत्ति है। अगली बात करते हैं, चेतना शब्द का प्रयोग निम्नलिखित में से किसके लिए किया जाता है? अब चेतना है क्या? आपकी अंदरूनी चेतना है, आपके दिल में, आपके जो शरीर के अंदर जगी हुई है वो चेतना है ना है, वही चेतना समझो आप, वही चेतना है ये। चेतना शब्द का प्रयोग निम्नलिखित में से किसके लिए किया जाता है? चेतना, चेतना क्या है? चेतना से ज्ञान भी जग सकता है, चेतना से जीवन का बात करते हैं सार भी बन सकता है, चेतना से बुद्धि भी जग सकती है, है ना। तो चेतना है क्या? तो आपको के चेतना का प्रयोग निम्नलिखित में से सभी में किया जाता है। जो हमारे अंदर जगती है वही तो चेतना है, चाहे बुद्धि से संबंधित हो, चाहे ज्ञान से संबंधित हो, चाहे जीवन से संबंधित हो, चाहे उसके व्यवहार से संबंधित हो। तो आंसर क्या रहेगा? उपयुक्त सभी। अगली बात करते हैं, चेतना की परिभाषा निम्नलिखित में से किसने दी? चेतना, चेतना क्या है? एक अंदरूनी भाव है, एक अंदरूनी भाव है। तो आपको के विलियम जेम्स, कौन सा आएगा? विलियम जेम्स। मतलब हम बिलीव भी नहीं कर सकते ये वो चीज है, है ना। चेतना हम बिलीव भी नहीं कर सकते वो चीज है, तो वहां से निकाल देंगे विलियम जेम्स, है ना। ये एक आ, कह सकते हैं एक जेम्स है, है ना, ऐसे समझ लो इसके लिए। चेतना एक जेम्स है, है ना, जो हमारे अंदरूनी हम बिलीव भी नहीं कर सकते वो चीज़ है ये। तो इस प्रकार से याद भी हो गया, है ना, विलियम जेम्स। अगले बात करते हैं, निम्नलिखित में से किसने कहा है कि चेतना एक प्रवाह प्रक्रिया है? चेतना एक प्रवाह प्रक्रिया है। चेतना कोई प्रवाह प्रक्रिया है? बिल्कुल गलत, मगर किसी ने कहा है। चेतना कोई प्रवाह प्रक्रिया नहीं है कि ये बहती जा रही है, है ना। चेतना एक अंदरूनी भाव है जिसके तहत जगते हैं वो जग जाते हैं, चाहे कोई व्यवहार के तहत हो, चाहे हमारी शिक्षा संबंधित हो, चाहे हमारे दुष्कर्म संबंधित हो, चाहे हमारे बात करते हैं किस संबंधित हो। तो चेतना एक व्यवहार प्रक्रिया है। ये बात बात करते हैं प्रवाह प्रक्रिया है, क्या बहती रहती है? जिस प्रकार से सूर्य की ऊर्जा बहती रहती है बाहर की ओर, हीलियम हाइड्रोजन परिवर्तित होती रहती है, नहीं हाइड्रोजन हीलियम परिवर्तित होती रहती है, बताएं तो आपको कि चेतना एक प्रवाह है। जिस प्रकार से हाइड्रोजन के एक अणु चार हीलियम में डिवाइड होते हैं, उसी प्रकार से इन्होंने कह दी कि चेतना भी बहती है। तो आपको यहाँ पर रविंद्र जैन आराम से याद हो गया, रवि मानी सूर्य, तो रविंद्र जैन आराम से याद हो गया कि चेतना एक प्रवाह प्रक्रिया है रविंद्र जैन की, ठीक है, रविंद्र जैन ने ये बात कही। अगले बात करते हैं, चेतना को वेदों के अनुसार निम्नलिखित में से किस रूप में प्रदर्शित किया जाता है? तो वेदों की जब हम बात करें तो वेदों में हमें किस प्रकार चेतना के बारे में देखने को मिल जाता है?
तो आपको कि जब हम वेदों की बात करेंगे तो वहां पर जड़ भूत से चेतना का विकास हुआ है। क्या बात कहते हैं, ये जड़ भूत से चेतना के विकास के बारे में बताते हैं। तो आंसर क्या रहेगा? आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर आ। ठीक है, ये बात आपको यहाँ पर ध्यान रखना है। बाकी यहाँ पर सारी चीज़ें यहाँ पर नहीं फोकस करना है आपको। बस जब वेदों की बात करेगा तो जड़ भूत से चेतना का विकास होता है, यहाँ पर बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, अगली बात करते हैं, पतंजलि योग सूत्र के अनुसार चेतना का स्वरूप निम्नलिखित में से कौन सा है? अगर हम पतंजलि के अनुसार की बात करें, जो पतंजलि है, अगर हम पतंजलि के अनुसार की बात करें तो जो चेतना का स्वरूप है वो निम्नलिखित में से कैसा है? पतंजलि कहता है क्रियात्मक, आप क्रिया करो, है ना, आप ऐसी क्रिया करो जो उसे आप डेवलप कर सको, तो मतलब वो योग करवाता है। तो यहाँ पर क्रियात्मक चेतना, कौन सी क्रियात्मक चेतना है? पतंजलि के अनुसार क्रियात्मक चेतना का स्वरूप देखने को मिलता है। बात करते हैं जब शरीर की नाड़ी नाड़ियों में प्राण वायु संचरण नहीं करती है तब डैश उत्पन्न नहीं होता है। जब तक प्राण वायु, प्राण जो है, जो वायु है, उसीलिए उसको प्राण वायु कहते हैं, हमारी नाड़ियों में संचरण नहीं होगी तब तक हमारे अंदर जो चित्त है, तब तक जो हमारे अंदर जो चित्त के भाव हैं वो नहीं जगे। चेतना नहीं, यहाँ पर चित्त की बात होगी। किसकी? चित्त की बात होगी, चित्त उत्पन्न नहीं होंगे। चेतना तो बहुत अलग होती है वो तो, है ना, चेतना एक अंदरूनी भाव है, मगर ये चित्त की बात कर रहा है। योग नहीं होगा, वायु प्राण नहीं होगी, तो एक ही बच जाता है चित्त। चेतना तो अंदरूनी भाव है, ठीक है, तो इतना आप फोकस कर लेना यहाँ पर। थोड़ा सा कंफ्यूज हो सकते हो, मगर कंफ्यूज होने नहीं देंगे, है ना, तो आपको चित्त याद रखना है यहाँ पर। अगले बात करते हैं, चेतना की चतुर्थ अवस्था निम्नलिखित में से कौन सी है? चेतना की चतुर, यहां पर हमने कुछ तू देखा, हाँ देखा, तो यही मिला दो बस आपको कि वो है तुरीयावस्था। कौन सी है? तुरीयावस्था, चतुर तुरीयावस्था, ठीक है भी, इस प्रकार से याद रहेगा। अगले बात करते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है, उपनिषद में चेतना की व्याख्या के लिए निम्नलिखित में से किसका सहारा लिया जाता है? जो चेतना की हमें व्याख्या करना है, हमारे अंदर की चेतना है उसकी व्याख्या करना है, तो किसका सहारा लेंगे हम? तो आपको के खंडात्मक प्रवृत्ति का, किसका? खंडात्मक प्रवृत्ति का हमें क्या लेना पड़ेगा, फिर सहारा लेना पड़ेगा चेतना की व्याख्या के लिए। ठीक है, अगली बात करते हैं कि चेतना को निम्नलिखित में से किसका मूलाधार माना है? मूल आधार, मूल आधार किसको माना है चेतना का? तो किसको माना है भाई? चेतना है क्या? चेतना ज्ञान पर डिपेंड है। चेतना क्या है? ज्ञान पर डिपेंड है। ठीक है, तो मूल आधार जो मेन पॉइंट्स है वो चेतना का वो ज्ञान ही है। क्या है? वो ज्ञान ही है, बाकी कोई तर्क भी नहीं, ना विज्ञान ना बौद्धिक चेतना। मेन पॉइंट जो है वो ज्ञान है। चेतना क्या है? ज्ञान है।
है ना। मूलभूत पॉइंट जो है वो ज्ञान है। अगली बात करते हैं, वैदिक ऋषियों ने मानव चेतना के विकास को निम्नलिखित में से किस रूप में स्पष्ट किया है? जो वैदिक ऋषि हुआ करते थे उनको मानव चेतना के बारे में क्या क्या अच्छा लगा जो उसके अनुसार उन्होंने इसको बात करते हैं विकास के रूप में दिया। तो आप कहोगे जो वैदिक ऋषि थे वो आध्यात्मिक ज्ञान से संबंधित थे, तो आध्यात्मिक दर्शन के रूप में, किसके? आध्यात्मिक दर्शन के रूप में उन्होंने चेतना के विकास को निम्नलिखित के रूप में स्पष्ट कर दिया। ठीक है, तो आध्यात्मिक विकास आध्यात्मिक दर्शन के अनुसार। अगले बात करते हैं मांडुक्य उपनिषद में, जो मांडुक्य उपनिषद है, मांडुक्य उपनिषद में चेतना के कौन से स्वरूप की चर्चा की गई है? जो मांडुक्य है उसमें बताना है, है ना, चेतना के किस स्वरूप की आपको व्याख्या देखने को मिलती है। तो जो मांडुक्य उपनिषद है उसमें स्वपन, सुसुप्ति, जागृति तीनों सेम जैसे नहीं मिल रहे हैं आपके लिए कुछ लग रहा है, यहाँ पर जागृति, यहाँ पर स्वपन, यहाँ पर सुसुप्ति, तीनों सेम से लग रहे हैं। तो आंसर क्या हो जाएगा? आंसर हो जाएगा उपयुक्त सभी। कौन सा? उपयुक्त सभी। अगले बात करते हैं गीता में चेतना को किस रूप से स्पष्ट किया है। जब हम गीता पढ़ते हैं उसकी बात कर रहा है, उसमें चेतना को किस रूप से रिप्रेजेंट किया है हमारे सामने। जब हम गीता पढ़ेंगे तो किसके बारे में पढ़ेंगे? ईश्वर। ईश्वर मतलब श्री राम। श्री राम की जो अंदरूनी जो कृपा है, मतलब जो बात करते हैं दूसरों पर कृपा करते हैं ना, तो वही तो यहाँ पर दिखाई गई है। तो ईश्वर की कृपा के बारे में गीता का, गीता के अंदर आपको यही देखने को मिलेगा, ईश्वर की कृपा, है ना। तो आराम से रिपर हम यहाँ पर निकाल सकते हैं कि गीता में चेतना को किस रूप में स्पष्ट किया गया है, तो वहां पर ईश्वरी कृपा के रूप में व्यक्त किया गया है। अगली बात करते हैं, चेतना का प्रभाव व्यक्ति के डैश एवं उसकी अभिव्यक्ति के दृष्टिगोचर होता है। तो आप कहोगे जो चेतना का प्रभाव है वो व्यक्ति, चेतना है क्या, अंदरूनी एक भाव भी तो है। जब तक हम उसको अनुभव नहीं करेंगे तब तक हमें कुछ होगा नहीं। तो आपको चेतना का प्रभाव व्यक्ति के अनुभव, व्यक्ति के अनुभव और उनकी अभिव्यक्ति के दृष्टिगोचर होता है, क्योंकि अनुभव से ही दृष्टिगोचर होगा चेतना, है ना। तो यहाँ पर चेतना का प्रभाव व्यक्ति के अनुभव और उनकी अभिव्यक्ति में दृष्टिगोचर हो जाता है, है ना। तो यहाँ पर आंसर क्या हो जाएगा? यहाँ पर ऑप्शन नंबर साफ हो जाएगा। जब तक आप अनुभव नहीं करोगे तब तक आपके अंदर वह समाहित भी नहीं होगा। तो वही बात यहाँ पर कही गई है। अगली बात करते हैं, मानव चेतना स्वभावता, स्वभावता निम्नलिखित में से किस प्रकार का प्रयत्न करता है? जो चेतना, चेतना है वो स्वभावता किस प्रकार का प्रयत्न करती है, ये आपको यहाँ पर बताना है।
तो जो चेतना है, हमारे अंदर की चेतना है वो क्या है, एक प्रकार से ऐसी चेतना है जो विश्व जगत के परिचय के रूप में देखने को मिल जाती है। तो विश्व जगत से परिचय है ना, विश्व जगत से परिचय का प्रयत्न करती है मानव चेतना। ठीक है, तो आंसर क्या हो जाएगा? आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बा। बहुत ही ध्यान से, बहुत ही धैर्य रखकर क्वेश्चनों को आप समझोगे तो हर चीज़ आपको क्वेश्चन के अंतर्गत ही छुपी हुई देखने को मिलेगी। ठीक है, बस आपको माइंड में बिल्कुल शांति के तहत, है ना, बाबा रामदेव की तरफ एक प्रकार से प्राणायाम के रूप में बैठ जाना है प्राणायाम करने के लिए योगासन में, और आराम से समझना है एक एक पॉइंट्स के लिए, है ना। अगले बात, क्योंकि हम योग के बारे में पढ़ रहे हैं तो योग की मुद्रा में ही अगर जानेंगे तो हमें बेहतर होगा। अगले बात करते हैं, मानव चेतना का पूर्ण रूप से विकास होने के पश्चात वह निम्नलिखित में से कौन सा प्रयास करती है? पूर्ण रूप से विकास हो गया, अब बताओ वह किस ओर हमें अग्रसर करेगी? मानव चेतना का पूर्ण रूप से विकास होने के पश्चात वह निम्नलिखित में से किस रूप में हमें क्या करती है, किस प्रकार में या कौन सा कौन सा प्रयास करती है हमें चेंज करने में? तो वो करती है भोग से मुक्ति। कौन सी? भोग से मुक्ति। किसकी मुक्ति? भोग से मुक्ति हमें फिर वो दिलाती है। ठीक है, हम जब चेतना चेतना का पूर्ण रूप विकास कर लिया, इसका मतलब मोक्ष को तो हमने हासिल कर ही लिया। फिर मानव चेतना का पूर्ण रूप से विकास होना मतलब मोक्ष को प्राप्त कर लेना। जब हमने मोक्ष को प्राप्त कर लिया तो हमें सिर्फ भोग से मुक्ति चाहिए फिर। तो आंसर क्या हो जाएगा? आंसर हो जाएगा भोग से मुक्ति। ठीक है, अगली बात करते हैं, मानव चेतना के विकास की निम्नलिखित में से कौन सी विधियां हैं? मानव के चेतना के विकास की विधियां कौन कौन सी हैं? सिंपली भक्ति योग, कर्म योग, ज्ञान योग, है ना। तो आंसर क्या हो जाएगा? उपयुक्त सभी हो जाएगा यहाँ पर। अगले बात करते हैं, ज्ञान योग के लिए निम्नलिखित में से किसकी आवश्यकता को महत्व दिया गया है? जब ज्ञान योग हमें लेना है तो किसकी महत्व चाहिए? ज्ञान योग के लिए निम्नलिखित में से किसकी आवश्यकता को महत्व दिया गया है? क्या चेतना से ज्ञान मिल सकता है? बिल्कुल नहीं। विकास से मिल सकता है ज्ञान योग? बिल्कुल नहीं। क्या ज्ञान योग से ज्ञान योग मिल सकता है? बिल्कुल नहीं। तो ये सारे गलत हैं, इनमें से कोई नहीं लगाएंगे इसमें, ठीक है, इनमें से कोई नहीं। अगले बात करते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा ज्ञान का प्रकार है? बताओ ज्ञान का प्रकार कौन सा है? ज्ञान का प्रकार जिससे हमें ज्ञान हासिल हो सके। क्या हम मोक्ष प्राप्त कर लेंगे तो क्या हमें ज्ञान हो जाएगा? मोक्ष मतलब पृथ्वी से हमें बिल्कुल नाता तोड़ देना, है ना, मतलब मोक्ष में लीन हो जाना बस। तो हमें कोई ज्ञान प्राप्त हुई? बिल्कुल नहीं। पाठ्य विषय तो बिल्कुल अलग बात है, आध्यात्मिक विषय बिल्कुल बात अलग बात है। तो आप कहोगे यहाँ पर हो जाएगा सब विषय। क्या हो जाएगा? सब विषय यहाँ पर हो जाएगा। कौन सा ज्ञान का प्रकार है? तो सब विषय यहाँ पर यहाँ पर ज्ञान का प्रकार देखने को मिल जाता है। अगली बात करते हैं, साधक की भक्ति दृढ़ हो जाने पर निम्नलिखित में से कौन सी क्रिया होती है? साधक की भक्ति दृढ़ हो चुकी है।
अब बताओ कौन सी क्रिया हो जाएगी? साधक की भक्ति मुख हो चुकी है, वो मोक्ष की ओर बढ़ चुका है, दृढ़ हो गई मतलब मोक्ष प्राप्त कर ली उसने। अगले क्या करेगा? अगले कामनाओं से मुक्ति करेगा, जो उसकी कामनाएं हैं उससे मुक्त होना चाहेगा और अपने शरीर को त्याग देना चाहेगा। आपको कि कामनाओं से मुक्ति यहाँ पर बिल्कुल सही हो जाएगा। अगले बात करते हैं, भक्ति योग का तात्पर्य निम्नलिखित में से कौन सा है? भक्ति योग का जो तात्पर्य है वो निम्नलिखित में से कौन सा है? भक्ति योग क्या है? भक्ति मतलब ईश्वर में लीन हो जाना। क्या है? ईश्वर में लीन हो जाना, अपना सब कुछ ईश्वर के लिए त्याग कर देना। तो भक्ति योग का तात्पर्य हो जाएगा भक्त की चित्त सदैव ईश्वर में। भक्त का जो चित्त है, जो ध्यान है, जो उसका धैर्य है, जो कुछ भी है, वो सब क्या है? ईश्वर में समाहित है। तो भक्त का चित्त सदैव ईश्वर में हो, ठीक है। तो वो जाएगा भक्ति योग का तात्पर्य, ठीक है। अगले बात करते हैं, कर्म योग का तात्पर्य निम्नलिखित में से कौन सा है? कर्म योग, कर्म योग का तात्पर्य कौन सा है? कर्म, जो वो कर्म कर्म कर रहा है उसी संबंधित होगा फिर ये। तो आपको यहां देखेंगे निष्कर्म का भाव, जो कर्म है उसके अपोजिट निष्कर्म का भाव कर्म है, निष्कर्म का भाव भाव कर्म है ना। तो कर्म योग का तात्पर्य निम्नलिखित में से कौन सा है? निष्काम भाव कर्म, निष्काम भाव कर्म। बिल्कुल सिंपल है, आराम से यहां पर कर्म कर्म छुपा हुआ है दोनों में, है ना। अगली बात करते हैं, यहां बढ़ते हैं कि निम्नलिखित में से किसे कर्म योग की श्रेणी में नहीं माना गया है? कर्म योग की श्रेणी में कौन सा नहीं है, ये आपको बताना है। निरंतर कर्म करना बिल्कुल कर्म योग में होगा। निष्काम भाव से कर्म करना मतलब अपने स्वार्थ से काम नहीं करना है, निष्कर्म भाव से, निष्काम भाव से कर्म करना, कि ऐसा नहीं कि हमें स्वार्थ ही होगा, वो कर्म नहीं होता, ठीक है। कर्म मतलब दूसरों को भलाई करना, ये कर्म कहलाएगा इसके अंतर्गत, योग के अंतर्गत। वो अपना कर्म जो काम है वो अलग है, मगर जब योग के अंतर्गत पढ़ रहे हैं तो हम पढ़ेंगे दूसरों की भलाई के तौर पे। तो निष्काम भाव कर्म करना, अपने स्वार्थ में कोई कोई भाव ना हो, है ना, दूसरों पर डिपेंड होना, अपने के लिए कुछ करना, बाकी सब दूसरों पर निर्भर कर्म करना। ईश्वर के लिए कर्म करना, ये भी एक योग कर्म है, कर्म योग है, है ना। ईश्वर की मान्यता करना, ईश्वर को मानना, ये भी तो एक कर्म ही है। तो आपको कहे ईश्वर के लिए कर्म करना बिल्कुल सही बात है। कामना बद्ध कर्म करना, कामना जो मेरी कामना है, जो मेरी अंदरूनी कामना है कि मैं एक वो बन जाऊं, मैं एक वो बन जाऊं, मैं बन जाऊं, क्या इस प्रकार से कर्म करना कर्म योग कहलाएगा? बिल्कुल नहीं, वो तो अपना स्वार्थ हो गया। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, ये कामना बद्ध करना, कर्म करना, यही हमारा बिल्कुल गलत हो जाएगा।
हमें दूसरों की तौर पर सोचना है, क्योंकि हम क्या पढ़ रहे हैं, हम योग पढ़ रहे हैं, और योग हमेशा क्या होता है, दूसरों पर डिपेंड होता है, दूसरों की भलाई के बारे में होता है। यह बात करते हैं मंत्र योग के साथ साथ निम्नलिखित में से कौन सा योग आवश्यक होता है। अगर आप मंत्र योग कर रहे हो, मंत्रों का जाप कर रहे हो, तो आपके लिए और कौन सा योग आवश्यक होगा, कौन सा होगा? मंत्रों का जाप कर रहे हो, भगवान में लीन हो, मंत्र पढ़ रहे हो, तो तुम्हारे अंदर भी एक और चाहिए, आपको चाहिए भक्ति योग। कौन सा? भक्ति योग। मंत्र तो पढ़ रहे हो मगर भक्ति में लीन भी तो होनी चाहिए कि हाँ आप मंत्र पढ़ रहे हैं, माइंड कहीं और है तब भी तो बेकार है। तो जब मंत्र पढ़ रहे हो तो भगवान में लीन होने चाहिए। कर्म यहाँ पर योग आवश्यक देखने को मिलेगा, कौन सा? भक्ति योग। अगली बात करते हैं, अतिरिक्त शक्तियों को जागृत करने के लिए कौन सा योग आवश्यक है? जो आंतरिक शक्तियां हैं उनको जागृत करना है तो कौन सा योग करेंगे? अंदरूनी शक्तियों को जागृत करने के लिए हम मंत्र योग करेंगे। कौन सा करेंगे? मंत्र योग, क्योंकि अंदरूनी शक्तियों की बात कर रहा है, और शक्तियां कहां से जगेंगी? भाई मंत्रों से। तो यहाँ पर आंतरिक शक्तियों का जागृत करना मंत्रों से आवश्यक है। अगली बात करते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा मंत्र का कार्य है? मंत्र का कार्य बताओ, मंत्र का कार्य कौन सा है? अब यहां पर डायरेक्टली आप वहां मत पहुंच जाना कि हम जो तांत्रिक वगैरह बन जाएं, वो नहीं होगा। यहाँ पर भक्ति भाव जागृत करना है तो भक्ति योग हो गया। अब ये तो कट चुका भी एक, तो सिद्धि प्राप्त करना, क्या भगवान को सिद्ध कर लेना, वो हो गया मंत्र योग? नहीं, मंत्र योग है कि प्रकृति में स्पंदन उत्पन्न करना, जो प्रकृति है उसमें स्पंदन उत्पन्न करना, ठीक है। तो आंसर क्या रहेगा? आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर आ। निम्नलिखित में से कौन सा हठ शब्द से को स्पष्ट करता है? हठ कहते हैं ना, हठ, तो ये क्या है? ये एक जबरदस्ती है। क्या है? जबरदस्ती का शब्द होता है हठ। हठ शब्द स्पष्ट करता है किसको? जबरदस्ती के लिए। तो आज हम इतने ही क्वेश्चन रहने देते हैं। तो एक सौ सैंतीस पहुंच गए, अस्सी से कितना कवर कर लिया हमने? सत्तावन क्वेश्चन के करीब में कवर किए हैं इस वीडियो में, ठीक है, क्योंकि थोड़ा सा हम लेट हो चुके हैं, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है, फिर भी हमने पढ़ने की कोशिश की, तो हम एक सौ सैंतीस क्वेश्चन पर पहुंच चुके हैं। कल हम काफ़ी ज़्यादा कवर करेंगे, ठीक है। तो वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करना, थोड़ी लेट हो चुके थे इसलिए हम जितना क्वेश्चन दे पाओ उतना दे पाते हैं, ठीक है, और बाकी आपको कल ज़्यादा ज़्यादा देने की कोशिश करेंगे। तो वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करो, शेयर करो, चैनल को कर दो सब्सक्राइब, बेल आइकन को प्रेस करो। नेक्स्ट वीडियो में जल्द ही मिलेंगे, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत। जिसको फास्टली रिवाइज करना है वो हमारी पहले की प्लेलिस्ट बना रखी है, फास्टली रिवाइज आप कर सकते हैं। जिसका एग्जाम पड़ोस में ही है, जिसका एग्जाम थोड़ी दूर है तो आप वो आराम से ये वीडियो को वॉच कर सकते हैं, अच्छे प्रकार से तैयारी कर सकते हैं। जय हिंद जय भारत।